बाव लोग बबाल होने वाला है या यूगाओ की भूचाला आने वाला है बले 7th episode तक मेकर ने खुब बकैती मारी लेकिन 8th episode से लेकर 10th episode तक भई भर भर के मज़ा आने वाला है इतने राज इतनी गुत्थियां सॉल्व होने वाली है तुमने सोची ना होगी अभी करेंगे बेकडाउन 8th episode का और इस छोटे से प्रोमो में इतनी hidden details चुपी होई है मैं भी सब बताने वाला हूँ बस थोड़ा सा सब्र दूसरा वैसे तो बहुत कुछ लीक हो रहा है मामला अलग अलग प्रोमो बना दे रहें लोग बाज बट हम सिर्फ जैन्यूइन प्रोमो को ही बे unexpected event था और मजा भी आया है इस twist में लेकर बाब पूरी कहानी twist होने वाली है इस छोटे से incident के बाद जहां प्रोमो के first scene में हमने देखा है लिस फातिमा को चुपते चुपाते टाउन से दूर ले आया है एक लकडी की जोपडी में जहां उसे चुपा रहा है ताकि टेली को मा प्चल मतलब अलग था अगर प्रोमो के हिसाब से बात करें तब क्योंकि Alice से यहां होने बारी है अब गलती जो फातिमा को दूर जंगल में चुपा के अकेला छोड़ देगा जो हम फोटो में भी देख रहे हैं प्रोमो के दूसरे scene में हम देख रहे हैं कि Donna and Boyd discuss कर रहे हैं Boyd को बुलाने और सारी सच्चाई बताने बट फातिमा अब गायब हो चुकी है और प्रोमो के तीसरे scene में हम देख रहे हैं अल जिन एकदम सर्फ्राइस हो रहा है और भाई ऐसे जैसे की इसे सब कुछ पता हो देखो बाव लोग यह सारे रची रचाई गाता है जिसमें हत फातिमा को खाट में लिटा कर पकड़ते भी नजरा रही है यानि उसके ऊपर चड़कर उसे कंट्रोल करते नजरा रही है इसका मतलब अल जिन ने अपना काम कर दिया और यह जो कैमरा अल जिन को मिला है बहुत यह भी इत्तफाक नहीं है यह इसका Google Map है जो इसके इसकी destination त पहुंच जाता है जहां वो फातिमा से मिलते ही उससे जूड़ बोलेगा और इस सेलर वेस्मेंट तक लेकर आए कैसे भी यह कहके कि आलिस ने मुझे भेजा है ताकि तुम इस अंडर ग्राउंड वेस्मेंट पर चुप सको और मेभी वो यह जी कहगा कि आलिस तुमारा वे जाता में रहूंगा ताकि स्पोईल कुछ ना हो पाए अच्छा एल जिन फातिमा को सेलर वेस्मेंट पर क्यों ले जा रहा है सीधी सी बात किमीनो वोमन ने उसे फातिमा को लाने को कहा होगा लेकिन किमीनो वोमन का भला फातिमा की क्या जरूरत है अब इस से आगे मैं कु और डिटेल में नेक्स थियोरी और स्टोरी प्रेडिक्शन वाली वीडियो में बात करूंगा कि आखिर किमीनो वोमन को फातिमा से क्या चाहिए होगा बाकि नेक्स सीन में हमें जूली और एथन एक साथ डंजन प्लेस में दिखते हैं यानि उस प्लेस के बाहर जहां पिछ जूली को अंदर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग मिलने वाला है जो उसने सोचा तक नहीं होगा चलो मैं केलियर केलियर नहीं बताऊंगा हिंट देकर बताऊंगा जिससे समझ आएगा बढ़िया है जिससे समझ नहीं आएगा बाबा एट अपिसोड में देख लेना पिछले स लगाते हैं विराम क्योंकि प्रोमो के हिसाब से इतनी ही बाते सुटेवल है इस वीडियो के लिए बाकि नेक्स वीडियो होगी ठियोरी एंड स्टोरी प्रेडिक्शन पर जहां कोई मर्यादा का पालन नहीं करा जाएगा जहां तक हाथ पाँ फैलेंगे फैला सकेंगे फै तो बता के जाना कि ऐसा कुछ क्या है जिस पर हम बात कर सकते हैं बागी आप सब लोग यूट्यूफ के अलावा इंस्टेग्राम पर भी मुझ से मिल सकते हैं और मेरे टैलीग्राम चैनल को भी जॉइन कर सकते हैं जहां पर मैं बहुत कुछ अपलोड करते रहता हूं तो ज उमर्स आपकी तरफ से आए हैं सुनने में तो वो भी जरूबत आगे जाना यहां तक बहुंच गए तो उसका मले वीडियो पसंद आजे पसंद लाइक कर दीजे नया होते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे जाहित